Hello students, welcome to upciss. Tally series का ये पार्ट टू वीडियो है, लेक्चर नंबर टू, जिसमें आज हम Tally के नोट्स पढ़ेंगे। तो what is Tally, Tally क्या है? तो यहाँ पर Tally एक अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है और ERP9 जो है ये Tally सॉफ्टवेयर का एक वर्जन है। जैसे हमारे वर्जन होते हैं लेटेस्ट वर्जन, तो अभी Tally का जो लेटेस्ट वर्जन है वो Tally dot E R P nine है। और Tally है क्या? तो Tally एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पैकेज है। Tally is a financial accounting software package. It is complete business accounting and inventory management software that provides various faculties like government supported format, multi-language operations, processing for small and medium business in India. तो यहाँ पर डेफिनेशन ये कह रही है कि जो Tally सॉफ्टवेयर है ये एक अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है। अकाउंटिंग मीन्स कि हमारा जो हिसाब किताब होता है, नॉर्मली अकाउंटिंग मीन्स होता है हिसाब किताब करना, यानी कि अगर कोई भी बिजनेस है तो उसमें जो हिसाब किताब होता है, यानी कि अगर हमने मान लीजिए किसी को पाँच हज़ार रुपये दे दिए हैं और या फिर किसी से दस हज़ार रुपये अगर हमने उधार लिए हैं, या कोई भी हमने पचास हज़ार का माल ख़रीदा है और फिर उसको हमने पचास हज़ार का माल ख़रीदने के बाद में उसे हमने पाँच पाँच हज़ार करके कई सारे कस्टमर को हमने सेल कर दिया है और हमारे शॉप में कितना स्टॉक बचा है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, ये सारी रिपोर्ट्स तैयार करना और ये सारी एंट्री करना, यानी सारी चीज़ें लिख करके रखना ही अकाउंटिंग कहलाता है, यानी कि हिसाब किताब करना कहलाता है। तो ये जो Tally सॉफ्टवेयर होता है ये यही काम करता है। Tally सॉफ्ट क्या, Tally में हम क्या करते हैं कि जो भी माल हम खरीदते हैं, बेचते हैं, या जो भी बिजनेस में हम हरकत करते हैं, यानी जो भी ट्रांजैक्शंस करते हैं, वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस हम Tally सॉफ्टवेयर में चढ़ा देते हैं। यानी ऐसे कह सकते हैं नॉर्मली कि हम उसमें टाइप कर देते हैं, लिख देते हैं। और Tally क्या करता है कि हमें फटाफट रिपोर्ट तैयार करके दे देता है, जिससे हमें कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ती, ना ही कोई भूलने का डर रहता है। तो इसलिए Tally क्या है, अकाउंटिंग के लिए सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा भी, Tally के अलावा भी कई सारे सॉफ्टवेयर हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे मेन चीज़ जो आपकी है वो है अकाउंटिंग। अकाउंटिंग के जो रूल होते हैं वो सभी में सेम होते हैं। आप Tally सॉफ्टवेयर का यूज़ करें या एक सॉफ्टवेयर होता है बिजी सॉफ्टवेयर का यूज़ करें, कोई भी सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते हैं, वहाँ पर जो अकाउंटिंग के बेसिक रूल्स होते हैं वो यही होते हैं। तो यहाँ पर जो आपको बताया गया है ये Tally के बारे में बताया गया है कि Tally हमें क्या करता है, Tally हमें गवर्नमेंट सपोर्ट फॉर्मेट प्रोवाइड करता है और मल्टी लैंग्वेजेस, यानी कि आप इसमें किसी भी लैंग्वेज में Tally में वर्क कर सकते हैं, हिंदी में कर सकते हैं, english में काम कर सकते हैं। और ये Tally सॉफ्टवेयर स्मॉल और मीडियम साइज़ के जो बिजनेस होते हैं वहाँ पर यूज़ किया जाता है। बाकी जो Tally सॉफ्टवेयर है वो कई सारी कंट्रीज़ में यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, लगभग हंड्रेड कंट्रीज़ में इस्तेमाल किया जाता है। और जो Tally का लेटेस्ट वर्जन है वो Tally dot E R P nine है। तो आई थिंक इतना तो क्लियर हो गया होगा कि Tally है क्या एक्चुअली। तो Tally क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। जैसे हमारे अदर सॉफ्टवेयर्स होते हैं लाइक व्हाट्सअप, फेसबुक, या फिर यूट्यूब या फिर M S Word, Excel, PowerPoint, तो ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं ना, तो वैसे ही ठीक उसी तरीके का सॉफ्टवेयर हमारा है टैली सॉफ्टवेयर। बस अंतर क्या है कि जो हमारे एम एस वर्ड, एक्सेल अगर आपको चलाना नहीं आता तो नहीं चला सकते। अगर आप एम एस वर्ड सीखना चाहते हैं, अगर आप एम एस वर्ड सीखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एम एस वर्ड के बारे में सीखना पड़ेगा कि कौन सा काम कहाँ से किया जाता है। इसमें एम एस वर्ड में जब हम टाइपिंग करते हैं तो बोल्ड कहाँ से करना है, इटैलिक कहाँ से करना है, अंडरलाइन कहाँ से करना है, तो मतलब ये सारी चीज़ें हम एम एस वर्ड की सीखते हैं, फिर उसके बाद हम एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर को चलाना सीख जाते हैं। ठीक उसी तरीके से यहाँ पर जो टैली है ये भी सॉफ्टवेयर ही है जिसे हमें चलाना सीखना है। बस यहाँ पर क्या है कि रूल्स आपके यहाँ पर ज़्यादा हैं, एम एस वर्ड में कम होते हैं जबकि टैली में यहाँ पर रूल्स आपके ज़्यादा हैं। सबसे पहले आपको अकाउंटिंग के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि अकाउंटिंग होती क्या है, यानी कि जो हमारे अकाउंट्स होते हैं उन्हें कैसे लिखा जाता है। अकाउंट्स क्या होते हैं, तो जैसे राम, श्याम, मोहन, यानी राम से हमने पचास हज़ार रुपये उधार लिया तो यहाँ पर राम क्या है, एक अकाउंट है। पचास हज़ार रुपये उधार लिया यानी कैश है, तो कैश क्या है, वो भी एक अकाउंट है। तो ये हमारे होते हैं अकाउंट। तो बस हमें क्या करना है, अकाउंट्स पढ़ना है, अकाउंटिंग के रूल पढ़ने हैं और टैली सॉफ्टवेयर को चलाना सीखना है। बस ये दो चीज़ें अगर हम सीख गए तो यहाँ पर हम टैली सॉफ्टवेयर को आसानी से चला सकते हैं और किसी भी बिजनेस को हम हैंडल कर सकते हैं एज ए अकाउंटेंट। आगे बढ़ते हैं तो उसके बाद है अकाउंट्स क्या होते हैं। तो जैसा कि हमने बताया अकाउंट्स क्या होते हैं, प्रॉफिट यानी कि लाभ, लॉस यानी कि हानि। तो ये जो प्रॉफिट लॉस, परचेज यानी कोई भी माल खरीदा तो वो क्या हो जाएगा, परचेज। कोई भी माल बेचा गया तो वो सेल्स। राम, मोहन, बैंक हो या कैश हो या कंप्यूटर हो या कोई machinery item, furniture, assets, assets यानी संपत्ति, डिपॉजिट यानी कि जमा किया हुआ पैसा या कुछ भी, और इंटरेस्ट यानी ब्याज, डिस्काउंट, वेजेस यानी मजदूरी। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें जो हैं आपकी, ये सारी की सारी अकाउंट्स कहलाती हैं। आप कह सकते हैं बिजनेस के दायरे में जो भी चीज़ें होती हैं वो सब अकाउंट्स होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम यहाँ पर मान लेते हैं राम है, और राम क्या है, एक बिजनेस का ऑनर है। राम क्या है, एक बिजनेस का ऑनर है। और राम ने क्या किया, राहुल को, यहाँ पर राहुल को पाँच हज़ार रुपये उधार दे दिए, पाँच हज़ार रुपये उधार दे दिया है। तो अब ये क्या हो गया, ये क्वेश्चन हो गया। यहाँ पर हमारे सामने ये क्वेश्चन है जिसे हमें क्या करना है, टैली में इसको लिखना है। तो अब इसको टैली में हम कैसे लिखेंगे, ऐसे तो नहीं लिख सकते जैसे कि यहाँ पर हमने राहुल को पाँच हज़ार रुपये उधार दिया ऐसे लिख दिया, ऐसे नहीं लिखते हैं। हम टैली में क्या करेंगे, इसको रूल के अकॉर्डिंग लिखेंगे। यहाँ पर राहुल को हमने पाँच हज़ार रुपये उधार दिया है तो राहुल ये क्या हो जाएगा, ये एक अकाउंट हो जाएगा जिसको हमने पाँच हज़ार रुपये उधार दिया है। और रुपये कितने दिए हैं हमने, पाँच हज़ार रुपये दिए हैं। तो यहाँ पर हमारे सामने दो चीज़ें फटाक से निकल जाती हैं, राहुल क्या है, ये एक अकाउंट है, और पाँच हज़ार रुपये ये क्या है, ये कैश है, ये क्या है, कैश है। तो यहाँ पर हमारे सामने दो अकाउंट निकल चुके हैं, एक राहुल और दूसरा कैश। तो ये जो राहुल है और ये जो आपका कैश है, बस इन्हीं दो को हमें टैली में लिखना है और वो भी रूल्स का इस्तेमाल करते हुए। तो इस तरह से यहाँ पर टैली में एंट्री की जाती है। तो ये आपके क्या है, अकाउंट्स हैं। तो आई थिंक अकाउंट समझ में आ चुका होगा, सिंपल है। और बाकी जो चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो आपके अभी समझ में नहीं भी आएंगी तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे धीरे धीरे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वो चीज़ें आपके समझ में आती रहेंगी। उसके बाद अगले नंबर पर है classification of account. Classification of account यानी जो हमारे अकाउंट्स होते हैं उनको तीन तरह से बांट दिया गया है, personal account, real account और nominal account. अब ये personal account क्या होते हैं? तो personal account यानी ये होते हैं आपके व्यक्तिगत खाते। personal account व्यक्तिगत खाते यानी कि वह खाते जो किसी व्यक्ति या संस्था के नाम से बनाए जाते हैं वो personal account यानी कि व्यक्तिगत खाते कहलाते हैं। यानी किसी भी नेम से या किसी भी संस्था से बनाए जाते हैं वो आपके क्या होते हैं, personal account. जैसे राम, ये क्या है, personal account है, और मोहन, ये क्या है, personal account है। कोई भी बैंक है जैसे HDFC बैंक है, ये क्या है, ये भी आपकी personal account है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में मोहित, राहुल, बैंक, ABC कंपनी या कैपिटल या ड्राइंग। कैपिटल क्या होता है, ये होती है पूंजी, यानी कि बिजनेस का जो ऑनर होता है वो बिजनेस में जो पैसा लगाता है। जैसे राहुल ने क्या किया, राहुल ने पचास हज़ार रुपये से बिजनेस स्टार्ट किया। तो जो पचास हज़ार रुपये से राहुल ने बिजनेस स्टार्ट किया है तो राहुल यहाँ पर क्या हो जाएगा, राहुल ये आपका है कैपिटल अकाउंट, ये आपका कैपिटल अकाउंट हो जाएगा। तो वही होता है कैपिटल। और ड्राइंग मीन्स होता है आहरण करना यानी निकालना, विड्रॉ करना। तो जो बिजनेस का ऑनर होता है वो कभी-कभी ज़रूरत के हिसाब से पैसा बिजनेस से निकाल भी लेता है। जैसे यहाँ पर राहुल ने पचास हज़ार रुपये से बिजनेस तो स्टार्ट किया और ये उसके बाद यहाँ पर क्या किया, राहुल को अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो राहुल ने पाँच हज़ार रुपये अपने बिजनेस से विड्रॉ कर लिए, यानी कि पैसा बिजनेस से ले लिया अपने निजी खर्च के लिए, तो वो आपका ड्राइंग कहलाएगा। और इस पर हम इस पर बेस्ड एंट्री भी आगे हम देखेंगे। तो personal account क्या होता है समझ में आ चुका होगा। अगर आप हम नॉर्मली यहाँ पर पूछें कि जो राम है वो कौन सा अकाउंट है, तो आपको सीधे बोलना है ये क्या है कि ये आपका personal account है, ये आपका personal account है। इसी तरह से real account, real account क्या होते हैं, real account होते हैं आपके वास्तविक खाते, वह खाते जो किसी वस्तु या संपत्ति से बनाए जाते हैं, यानी वस्तु या फिर संपत्ति। तो वस्तु में आप ये तो अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि वस्तुएं कौन-कौन सी होती हैं, जैसे कंप्यूटर हो गया आपका, और कोई भी फर्नीचर हो गया, या कोई भी चीज़ जो फिजिकली तौर पे है वो सारी वस्तु हो जाती है। संपत्ति क्या होती है, संपत्ति वो होती है जो हमारी होती है। एग्जाम्पल पाँच हज़ार रुपये अगर हमारे पास रखे हुए हैं तो वो क्या है, हमारी संपत्ति है। इसी तरह से अगर हमारे बैंक में दस हज़ार रुपये जमा है तो वो क्या है, हमारी संपत्ति है। अगर हमने किसी को दस हज़ार रुपये उधार दे दिए वो क्या है, हमारी संपत्ति है। तो इस तरह से ये हमारे real account होते हैं, यानी कि जो वस्तु या संपत्ति के अंतर्गत आते हैं वो सब real account कहलाते हैं। यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं कैश, कंप्यूटर, मशीनरी, फर्नीचर या कोई भी असेट्स यानी संपत्ति जो होगी वो सब real account कहलाएगी। उसके बाद उसके बाद है nominal account. Nominal account वह खाते जो लाभ, हानि, आय, व्यय और क्रय विक्रय, यानी कि लाभ हानि यानी प्रॉफिट एंड लॉस, आय और व्यय यानी कि इनकम और एक्सपेंसेस, क्रय विक्रय यानी परचेज और सेल्स, ये जो आपके छः अकाउंट होते हैं ये आपके कहलाते हैं nominal account. ऐसा इसलिए nominal account यानी कि नाम मात्र के खाते, और ये नाम मात्र के खाते इसलिए होते हैं क्योंकि बिजनेस में जो प्रॉफिट और लॉस, इनकम और एक्सपेंसेस, परचेज और सेल के खाते होते हैं वो सिर्फ टेम्परेरी बेस पर रखे जाते हैं। जैसे मान लेते हैं एग्जांपल के लिए हमने क्या किया, पाँच हज़ार रुपये का माल खरीदा, हमने ये पाँच हज़ार रुपये का माल क्या किया, परचेज किया, और फिर कुछ दिनों के बाद हमने क्या किया, पाँच यहाँ पर उसको हमने छः हज़ार रुपये का छः हज़ार रुपये का वो माल बेच दिया, यानी कि सेल कर दिया। तो अगर पाँच हज़ार का खरीदा था तो हमने क्या किया था, हमने टैली में चढ़ा दिया कि हमने पाँच हज़ार का माल खरीदा है, यानी परचेज की एक एंट्री कर दी।
और उसके बाद जब हमने उस, उसको छः हज़ार का बेचा तो हमने क्या कर दिया, एक सेल की एंट्री कर दी। अब छः हज़ार का क्यों बेचा, क्योंकि अब हमें इनकम भी तो चाहिए, यहाँ पर हमें प्रॉफिट भी तो चाहिए। तो हमने क्या किया, उसे छः हज़ार का बेच दिया। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पाँच हज़ार का हमने खरीदा था, छः हज़ार का बेच दिया, तो एक हज़ार रुपये यहाँ पर हमारी क्या हुई, इनकम हुई। एक हज़ार रुपये हमारी क्या हुई है, इनकम। तो हमने क्या कर दिया, इसको इनकम में चढ़ा दिया कि हमारी एक हज़ार रुपये की इनकम हो गई। अब यहाँ पर इस माल को खरीदने और बेचने में खर्चे भी हुए होंगे, हो, हमने यहाँ पर एम्प्लॉय रखे होंगे, हमने यहाँ पर वर्कर रखे होंगे, और इसके अलावा और भी कई सारे खर्चे होंगे। अगर हमारी जो शॉप है या कोई कंपनी है अगर रेंट पे है या इलेक्ट्रिसिटी बिल, तो ये सब हमारे क्या है, खर्चे हैं। तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कि हमने तीन सौ रुपये खर्च कर दिए, मतलब टोटल खर्चा हमने तीन सौ रुपये किया इस माल को बेचने में। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा एक्सपेंसेज हो जाएगा। तो यहाँ पर कितनी चीज़ें निकल के आई, पाँच हज़ार का हमने माल खरीदा, छः हज़ार रुपये का उसे हमने बेच दिया, एक हज़ार रुपये हमारी इनकम हुई और तीन सौ रुपये हमारे खर्चे भी साथ में हुए। तो अब अगर आपसे पूछा जाए कि फाइनली आपका प्रॉफिट कितना हुआ, तो प्रॉफिट आपका कितना हुआ, आपका प्रॉफिट हुआ सात सौ रुपये का। कितना, सात सौ रुपये का आपका प्रॉफिट हुआ, क्योंकि यहाँ पर हम इनकम से एक्सपेंसेस को माइनस कर देंगे। ये इनकम से एक्सपेंसेस क्या हो जाएगा, माइनस, और ये आपका सात सौ रुपये क्या हुआ, प्रॉफिट। अब आप चाहें तो इसे बिजनेस में लगा सकते हैं। तो हमारा बिजनेस ऑलरेडी कितने का था, पाँच हज़ार का, यानी हमने पाँच हज़ार का माल खरीदा, तो मान लेते हैं कि हमारे बिजनेस की जो कीमत थी वो पाँच हज़ार रुपये थी। तो अब यहाँ पर माल को बेचने के बाद हमारी जो बिजनेस है वो बढ़ चुका है। अब हमारा बिजनेस कितने का हो गया, पाँच हज़ार सात सौ रुपये का हो गया, यानी अगली बार हम माल जो है वो सत्तावन सौ रुपये का खरीद सकते हैं। तो ये अब हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा है कैपिटल, कैपिटल अकाउंट, यानी कि ये हमारा पूंजी खाता हो गया। अब यहाँ पर क्या हमें इससे कोई मतलब बचा नहीं, हमने इनकम को एक्सपेंसेस से माइनस कर दिया तो ये आपका कट हो गया। प्रॉफिट को हमने क्या किया, कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया तो ये भी कट हो गया। और यहाँ पर परचेज से सेल्स को माइनस, सेल्स को परचेज से माइनस कर दिया तो ये भी हमारा कट हो गया। मतलब ये आपके जितने अकाउंट थे, इनकम, एक्सपेंसेस, परचेज, सेल्स, ये सब आपका क्या था, ये सब आपका टेम्परेरी बेस अकाउंट थे जिनकी जरूरत हमें टेम्परेरी बेस पे थी। फाइनल जब हम रिपोर्ट तैयार करते हैं तो हमारे पास ये अमाउंट निकल के आया कैपिटल अकाउंट, जिसे हम personal account में लिखेंगे। आई थिंक इतना क्लियर हो चुका होगा। तो इसलिए nominal account ये माने जाते हैं क्योंकि ये टेम्परेरी बेस पे यूज किए जाते हैं। अब यहाँ पर ये मुख्य रूप से आपके तीन ही अकाउंट होते हैं, इसे एक बार रिपीट कर देते हैं। तो personal account वह खाते जो किसी व्यक्ति या संस्था के नाम से बनाए जाते हैं। real account में वस्तु और संपत्ति आ जाती हैं और nominal account में हमारे ये छः अकाउंट आते हैं, या फिर इसी टाइप के जो और अकाउंट होते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हमें हमने क्या दिया, रेंट दिया, हमने क्या दिया, पाँच हज़ार रुपये अगर रेंट दिया है, किराया दिया है, तो ये रेंट क्या होगा, ये रेंट हमारा nominal account में ही आएगा। क्यों? क्योंकि रेंट क्या होता है, एक्सपेंसेस। रेंट क्या है, एक्सपेंसेस यानी कि खर्चा, और अगर वो एक्सपेंसेस है तो वो किस में आएगा, nominal account में। अगर हमने सैलरी दी, हमने क्या दिया, सैलरी दी, अगर हम सैलरी देंगे तो वो भी हमारा क्या होगा, एक्सपेंसेज होगा, और ये भी हम एक्सपेंसेज nominal account में ही रखेंगे। इसी तरह से अगर हमारी तीन हज़ार रुपये की इनकम हुई, तो तीन हज़ार रुपये की अगर हमारी इनकम हुई है तो यहाँ पर ये भी हम nominal account में ही रखेंगे। तो इस तरह के अकाउंट ये nominal account कहलाते हैं। और real account में जैसे हमने अगर कंप्यूटर खरीदा या कोई भी मशीनरी आइटम परचेज किया, या हमारे पास पाँच हज़ार रुपये कैश है और या फिर हमने बैंक में पैसा जमा कर रखा है, तो ये सारी चीज़ें जो होंगी वो real account में आएंगी। और personal account में अगर कोई व्यक्ति है या संस्था है तो वो आपका personal account में आएगा। तो ये सब चीज़ें अभी थियोरेटिकली हैं और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे प्रैक्टिकली चीज़ें आएंगी, आपको बेहतर समझ में आती रहेंगी। उसके बाद अगले नंबर पर है रूल्स ऑफ अकाउंटिंग। तो रूल्स ऑफ अकाउंटिंग में क्या होता है कि जो हमारे अकाउंट होते हैं, जैसे राम, मोहन, तो ये क्या है हमारे अकाउंट हैं। तो इन्हें लिखा कैसे जाता है, हम एज इट इज़ Tally में ऐसे राम मोहन ऐसे नहीं लिखते, क्योंकि कंप्यूटर समझ ही नहीं पाएगा कि राम क्या है, मोहन है क्या, राम को पैसे उधार दिया गया है या राम ने हमको वापस किया है। तो इसके लिए हमें डेबिट और क्रेडिट के रूल्स को समझना होता है जो रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के अंतर्गत आते हैं। तो ये रूल्स ऑफ अकाउंटिंग हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और अगली वीडियो में हम रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के रूल्स पढ़ेंगे और इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी हम करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.